नमस्ते, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू गोभी की सब्जी बिल्कुल होटल स्टाइल। आलू गोभी की सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए आलू, गोभी, टमाटर पिसा हुआ, प्याज, दही, धनिया बारीक कटा हुआ, अदरक, हरी मिर्च। आप चाहें तो लहसुन भी डाल सकते हैं। मसाले में हमें चाहिए धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, कश्मीरी मिर्च लाल, कस्तूरी मेथी, गरम मसाला। साथ में मैंने खड़े मसाले लिए हैं, तेज पत्ता दो, बड़ी इलायची, छोटी इलायची दो, दालचीनी दो, लौंग, काली मिर्च, जीरा।
कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। अब हम इसमें आलू डालेंगे और गोभी डालेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक हम अभी इसलिए ऐड करेंगे जिससे आलू और गोभी जल्दी गल जाएंगे। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और ढककर रख देंगे। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम प्लेट को हटाकर देखते हैं आलू हमारे गले या नहीं। आप इस तरह हाथ से भी चेक कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं आलू थोड़े से ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकालेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। अब हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे। अब इसी में प्याज ऐड करेंगे, अच्छे से चलाएंगे। जब तक प्याज थोड़ी सी ब्राउन ना हो जाए तब तक चलाते रहेंगे।
अब इसमें पिसे हुए मसाले ऐड करेंगे। दो चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी मिर्ची, आधी चम्मच नमक। अब मसालों को अच्छे से भूंज लेंगे। अब इसमें टमाटर ऐड करेंगे और अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें मैंने चार हरी मिर्च ऐड करी हैं। अदरक आप चाहें तो लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। अब मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। दही बराबर चलाना है, नहीं तो फट जाएगा। दही में उबाल आ जाए उसके बाद हम पानी ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से चलाते रहेंगे जब तक उबाल आ जाए। उसके बाद आलू और गोभी ऐड करेंगे। अब हम इसे ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे, आधी चम्मच गरम मसाला। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धनिया डाल देंगे। अब हमारी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। यह दही वाले गोभी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप पूड़ी या पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।